दूरे दूरे नेक्स्ट टोपिक जो हम करने चाहरे हैं वो है 14.3 Magnetic Flux and Magnetic Flux Density जो 1st चेप्टल था हमारा electrostatic स्वाला जो लोगने पड़ा था electric flux तो इसी तरह जिस तरह electric flux is electric field of lines के बजा से होता है इसी तरह जो magnetic flux है वो magnetic field of lines के बजा से होता है यानि के अगर हमारे पास कोई magnetic field है उसकी magnetic field of lines है अगर ये magnetic field of lines हो है किसी भी area A में से गुजरें ये area A है अगर इस में से magnetic field of lines गुजर रही है तो हमारे पास magnetic flux जो है इसको हम define करते हैं phi और इसका subscribe लो लिखते हैं B जो के dot product होता है हमारे vector of magnetic field of magnetic induction to the vector area of that surface through which the magnetic field of lines passing यानि इस surface area में से magnetic field of lines passing हो रही होंगी the number of field magnetic field of lines passing through a surface area अब यह याद रखना है कि यह magnetic field जो है यह uniform magnetic field हम ले रहे हैं ठीक है यह variable magnetic field नहीं है variable surface area नहीं है magnetic field हमारे पास uniform है तो इस uniform magnetic field अगर गुजरती है किसी भी surface area में से अगर गुजरने वाली magnetic field जो है वह B है और surface area का जो vector component है जो के normal to the magnetic field होगा वह A है तो हमारा magnetic flux होता है equal B dot है इसको अगर हम open करें इस dot product को आपको बता है कि यह आता है B A cos theta तो यह theta जो है यह होगा between the magnetic field to the vector area of the that surface ठीक है अगर vector area और magnetic field के दिरम्यान दोनों normally parallel है तो theta हमारे पास कितना बनता है 0 degree तो अगर 0 degree है cos 0 क्या होता है 1 होता है तो magnetic field जो है उसमें से गुजरने वाली maximum magnetic field गुजरेगी यानि के उसका जो flux होगा इस surface area में से गुजरने वाला magnetic flux क्या होगा maximum होगा अगर जो है surface area कुछ इस तरह हो जाता है कि यह surface area है और यह magnetic field of lines हो है यह गुजर रही है अब आप देख सकते हैं कि यह surface area है vector of the surface area हमारे पास normally perpendicular बन रहा है अगर perpendicular होगा तर खीटा हमारे पास 90 degree हो जाता है और cos 90 क्या होता है जीरो होता है तब इसमें से गुजरने वाला magnetic flux है वह 0 होगा ठीक है क्योंकि कोई भी magnetic field of lines हो है वह उसके surface area में से नहीं गुजर रही हमारे पास direction of the surface area जो है normally perpendicular है या कहलें कि आपका surface area जो है जो surface area जो है वह parallel to the magnetic field ठीक है तो angle जो है आप देख सकते हैं कितना बना 90 degree है अब बच्चों बात यह हैं कि हमारे पास एक non uniform magnetic field और और area भी हमारे पास specific ना हो तो उसके लिए अगर हम magnetic flux मालूम करना चाहें कुछ इस तरह तो इस तरह केस के अंदर जो है हमारे पास surface area जो vector है वह इस तरह होगा तो angle क्या बनेगा थीटा ही बनेगा तो इस case के अंदर हम क्या करते हैं कि अगर हमारे पास एक variable case हो यानि curve surface की form में हो वह plane surface ना हो curve हो तो हम क्या करते हैं हम उस surface को small small patches के अंदर dissolve करते हैं और हर patch में से गुजरने वाला flux जो है उसको count करते हैं उसको calculate करते हैं और at the end हम तमाम fluxes जो है तमाम patches को sum up करके total magnetic flux जो है वह मालूम कर लेते हैं ठीक है तो बाकी आगी बात unit की अगर हम इसका unit देखें magnetic flux का तो इसका unit है जी वीबर magnetic flux का unit क्या है वीबर है वीबर कैसे बनता है हम देख लेते हैं कि वन वीबर किसके equal होता है अब आप देखें magnetic flux जो है हमारे पास क्या है जी B dot A ठीक है अब यह magnetic flux जो है आपको बता है B किसके equal है Newton per ampere per meter per ampere और area हमारे पास यहां पर मीटर स्क्वेर तो इसका unit जो है यह बन जाता है Newton meter per ampere जो के equal है किसके वीबर के जी students वन वीबर हमारे पास किसके equal होगा Newton वन न्यूटन यानि इस बिर वन लगा लें इधर भी वन लगा लें तो magnetic flux का unit जो है वन वीबर होता है वन न्यूटन मीटर पर ampere के ठीक है अब हम बात करते है magnetic flux density की magnetic flux हमने पढ़ लिया magnetic flux density क्या चीज है magnetic flux बच्चो अगर यहां से हमने magnetic flux density निका लिए तो magnetic induction ही actually magnetic flux density होती है magnetic flux density को हम define करते है number of the या number of magnetic flux या magnetic flux passing through per unit area magnetic flux per unit area यह हमारे पास होती है magnetic flux density ठीक है यानि magnetic flux जो है per unit area हम कैसे निकाल सकते है इसी equation को अगर हम यूज करें तो यहां से हमारे पास magnetic flux density जो है जो कि magnetic field strength भी है magnetic induction भी है there is another name of the magnetic induction magnetic field strength this is called magnetic flux density यह equal होगी हमारे पास flux per unit area अब flux का unit था weber जबके area हमारे पास क्या है? मीटर स्क्वेर तो इसका magnetic flux density का unit आता है weber पर मीटर स्क्वेर वीबर पर मीटर स्क्वेर तो इसको हम शौट फार्म में कुछ हिसा लिए लिए लाते है capital W and B small case per meter square this is the unit of the magnetic flux density यानि magnetic flux density का unit जो है वो है weber पर मीटर स्क्वेर और यह बच्चों equal होता है किसके one tesla के this is equal to the one tesla आप इसको प्रूव भी कर सकते हो कि weber पर मीटर स्क्वेर किसके एकल होता है one tesla के कि ऐसे सकते है कि अच्चों चूब्स आप पर मीटर स्क्वेर और आप पर दो usually yeah झाल झाल